जाखू मंदिर किसे समर्पित है यह कहां स्थित है और कितने फीट की उचाई पर स्थित है और इस प्रसिध मंदिर की ओर जाने का रास्ता कहां बना है और यह मंदिर आखिर क्यों इतना प्रसिध है यही सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे अगर आपने हमारा यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रप्या कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए आइए हम आपको बताते हैं कि जाखु मंदिर हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला के प्रमुक धार्मिक स्थलों में से एक है यह प्रसिद्ध मंदिर जाखु पहाडी पर स्थित है यह प्रसिद्ध मंदिर भगवान श्री राम के अनन्य भक्त हनुमान को समर्पित है जाखु मंदिर की चोटी से शिमला शहर का विहंगम नजारा देखने का आनन्द ही कुछ और है यह मंदिर जाखु पहाडी पर समुद्र तल से 8,048 फीट की उचाई पर स्थित है यह बरफीली चोटियों, घाटियों और शिमला शहर का सुन्दर और मनोरम द्रश्य प्रसुत करता है पौरानिक कथा के अनुसार, राम और रावन के मत्य हुए युद्ध के दौरान, मेग नाद के तीर से भगवान राम के अनुज लक्षमन घायल हुए और मुर्चित हो गए थे उस समय जब उपचार निश्फल हो जाने पर वैद राज सुषेन ने कहा कि अब एक ही उपाई सेश बचा है हिमाले की संजीवनी बूटी से लक्षमन की जान बचाई जा सकती है उस संकट की घड़ी में राम भक्त हनुमान हिमाले की ओर उड़े रास्ते में उन्होंने नीचे पहाडी पर याकू नामक रिशी को देखा वे नीचे उत्रे रिशी को नमन किया और संजीवनी बूटी के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त की और उन्हें वचन दिया कि वे संजीवनी लेकर आते समय रिशी के आश्रम में अवश्य आए और दोड धूप के कारण समय के अभाव से वे रिशी के आश्रम में ना जा सके। इस कारण अचानक प्रकट होकर और अपना विग्रह बनाकर आलोप हो गए। रिशी याकू ने हनुमान की स्मृति में इसी मंदिर का निर्मान करवाया और वर्दान दिया कि वानरों के देव हैं। दोस्तों आपको हमारी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताईएगा और इस पवित्र स्थल के दर्शन भी अवश्य कीजिएगा धन्यवाद।